नमस्कार दोस्तों जीगरीन सीरप बिना डॉक्टर के पर्चे दवारा मिलने वाली एक हरवल यूनानी दवा है जो मुख्यतह लीवर रोग के इलाज के लिए उपियोग किया जाता है इसके अलावा हमदर्द जीगरीन सीरप का उपियोग कुछ दूसरी समस्याओ के लिए भी किया जा सकता है तो वाई ये इसके मतपूर्ण फैदों के बारे में जानते है लीवर को स्वस्त रखे फाष्ट फूड जंक फूड या खराब खाने से जब सरीर में टॉक्सिंस यानि विसले तत्व बढ़ जाते है तो हमारा सरीर आल्थी और विमारियों का घर हो जाता है लीवर एक ऐसा अंग है जो अंदर से सरीर की सफाई करता है और विसाक्त पदार्थों को बाहर निकालता है अगर लीवर स्वस्त रहेगा तो इससे विसले तत्वों का साब सफाई की प्रक्रिया में बाधा नहीं आएगी इससे सरीर तरो ताजा हो जाता है और बलड सर्कुलेशन में भी सुधार होता है लीवर को फिट और एक्टिव रखने के लिए नेचुरल हमदर्द जिगरीन बहुती फैदे मन्द है यह बहु जोड़ी बुडियों वाला यूनानी सीरप है जो आपके लीवर को स्वस्त रखने में मदद करता है इसमें रेवन चीनी, बिरंजसीप, अरजून, सर्फोखा, भांगरा और कालमेग नवसादर जैसे प्रमुक सामगरी है जो आपके लीवर को सुरक्चा प्रदान करते है भूख को बढ़हाए नियमित रुप से अगर किसी को भूख लग रही है तो यह उसके सरीर के लिए सही है लेकिन काम के बीच खाने को छोड़ देना या देरी से खाना ऐसी यादत हमारे भूख को मार देती है इससे सरीर कमजोर होने लगता है हमदर्द जिगरीन नकेवल लीवर को दवा और भोजन के जरिये सरीर में उत्पन होने वाले हानिकारक विसाक्त पदार्थों से बचाने में मदद करता है बलकि भूख को बढ़ावा भी देता है यह चिके सियर रूप से सिद्ध किया हुआ सिरफ है पाचन सक्ति को मजबूत करे भूख की तरह एक समस्या और है जो ज्यादातर लोगों में देखी जाती है वो है पाचन भोजन को पोशक तत्वों में तोड़ने के लिए पाचन जरूरी है जिसका उपयोक सरीर उर्जविकास और कोशिका की मरमत के लिए करता है लेकिन पाचन अधिकतर लोगों का गड़बडाया हुआ है बहुत कम लोग है जो इससे अचूते है हमदर्द जिगरिन पाचन सकती को मजबूत करने में भी मदद करता है इन सब के अलावा हमदर्द जिगरिन हेपेटैटिस सहित विभिन हानी कारक बिमारियों से सुरक्षप्रदान करता है प्राकृतिक जड़ी पूटियों से भरपूर होने की वज़ा से इसका कोई साइट इफेक्ट नहीं है वैसे यहाँ कैप्सूल में भी मौजूद है जिसका नाम हमदर्द जिगरिना है ये दोनों प्रड़क्ट ऑनलाइन उपलब्द है तो दोस्तों इस तरक यह जनकारी उप्त वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें अब मिलते हैं अगले वीडियो में धन्यवाद